हेलो एवरीवन, मैं हूं अंबुज, आप देख रहे हैं Geeky Ambuj. तो ये है portable SSD Samsung T seven. This is for specific use, मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। तो लेट्स हैव अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस. इसको मैंने अमेजोन से परचेज किया है, अभी रिपब्लिक डे सेल आया था उसमें मैंने इसको 9000 का परचेज किया है। तो इसका Price ऊपर नीचे हो सकता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एफिलिएट लिंक अवेलेबल है, तो आप वहाँ पे जाकर चेक कर सकते हैं लेटेस्ट Price के लिए। पैकेजिंग के बारे में बात करें तो अमेजन ने इसका ज़्यादा ध्यान नहीं रखा है। अभी जल्दी से इसको ओपन करते हैं और देखते हैं Samsung T7 के अलावा क्या-क्या है। इसके अंदर का पैकेजिंग तो सही है। ये है Samsung T7 SSD। अभी फ़िलहाल इसको साइड में रखता हूँ और इसके अंदर की चीज़ को देखते हैं। ये इन्फॉर्मेशन बुकलेट है और ये दो केबल्स दिए हैं, C to C and C to A। ये high data transfer speed cables हैं। Look at its thickness. Cable का लेंथ 18 इंच का है। केबल का लेंथ तो सही है, लेकिन हो सकता है कि आपको इससे भी लंबी केबल की ज़रूरत पड़े। तो जो आप केबल परचेज करना हो, मेक श्योर करना कि हाई डेटा ट्रांसफ़र स्पीड वाला केबल होना चाहिए। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स प्रोवाइड कराए हैं, आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं। हाई डेटा ट्रांसफ़र स्पीड वाले केबल्स को मैंने मेंशन किया हुआ है। 3 इयर्स की लिमिटेड वारंटी है। ये चीज़ थोड़ी डिसअपॉइंटिंग है क्योंकि इसका कंपटीटर SanDisk Extreme 5 years की लिमिटेड वारंटी देता है। साइज इसका एग्जैक्ट क्रेडिट कार्ड के बराबर है और जो इसका थिकनेस है वो 8 एम एम का है और जो वेट है वो 58 ग्राम्स का है। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो ये सॉलिड एल्युमिनियम यूनिबॉडी है, पूरा बॉडी एल्युमिनियम का है। अंदर इसके P C I N V M E embed किया हुआ है और मेटालिक बॉडी होने की वजह से काफ़ी स्टडी है। अगर गिरता भी है 2 मीटर के हाइट से तो इसको कुछ नहीं होता है। बता दूं दोस्तों कि मेरे पास ये seagate का जो हार्ड ड्राइव होता है, मैकेनिकल हार्ड ड्राइव जिसमें स्पिनिंग वाले हैं, तो ये गिरने पे मैं कई बार दफ़ा गिरा चुका हूँ और जब भी गिराता हूँ उस समय क्या होता है, इसका जो डेटा करप्ट कर जाता है। तो मैकेनिकल हार्ड ड्राइव का ये प्रॉब्लम है कि थोड़ा सा भी हाइट से गिरता है तो इसका डेटा करप्ट कर जाता है और ये काम करना बंद कर देता है। लेकिन SSD के केस में ऐसा नहीं है। सैमसंग बोलता है कि इसमें EPCM technology का इस्तेमाल करा गया है, मतलब कि इनकैप्सुलेटेड फेज चेंज मटेरियल का इस्तेमाल करा गया है। इसके वजह से होता क्या है कि इसके अंदर जो थर्मल पैड्स हैं वो इसके टेम्परेचर को विद इन 45 डिग्री के अंदर में रखते हैं। लेकिन रियलिटी ऐसा नहीं है। रियलिटी में ये थोड़ा हीटअप होता है, लेकिन इतना भी हीटअप नहीं होता है कि इसके वजह से थ्रोटलिंग की इशू आ जाए। थ्रोटलिंग का इशू को मैंने नहीं देखा, नियर अबाउट मेरे को 5 डेज हो गया और मैं इसको रिगरस तरीके से टेस्टिंग करा हूँ। फुल 1 TB इसको फुल कर दिया, उसके बाद भी काफ़ी देर तक यूज किया। दोस्तों मैं बता दूं कि कुछ इंक्लोजर्स बेस्ड जो SSD होते हैं उसमें थ्रोटलिंग के वजह से वो SSD अपने आप को इजेक्ट कर लेते हैं। मैं आगे इस वीडियो में enclosure बेस्ड SSD के बारे में बताऊंगा। इसके स्पीड के बारे में बात करें तो ये जितना मेंशन स्पीड है उतना नहीं देता। आ, मैंने अपने Macbook प्रो M1 के साथ इस पर टेस्ट करा तो जो मुझे स्पीड मिला है वो 580 राइट स्पीड मिला है और 680 राइट रीड स्पीड मिला है। लेकिन जैसे ही मैंने इसको विंडोज़ लैपटॉप के साथ इसका जो स्पीड है वो चेक करा तो विंडोज़ के सिस्टम के साथ मुझे 330 thirty M B P S write speed मिला और 376 M B P S read speed मिला। तो विंडोज़ के सिस्टम के साथ इसका स्पीड कम है और जो Macbook के साथ इसका स्पीड ज़्यादा क्यों है? तो मैं बता दूं दोस्तों कि सैमसंग ने मेंशन किया हुआ है कि आप अगर इसके थ्रू अगर डेटा ट्रांसफ़र करते हो तो जिस पोर्ट का आप इस्तेमाल कर रहे हो वो पोर्ट 3.2 जेन 2 का होना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि जो मेरा Macbook प्रो M1 है उसका जो पोर्ट है 3.1 जेन 2 है। अगर 3.2 जेन 2 होता है तो और भी ज़्यादा स्पीड मिलते, लेकिन जो मैंने विंडोज़ के लैपटॉप के साथ फाइल ट्रांसफ़र करा उसमें जो पोर्ट था वो 3 पॉइंट वो पोर्ट था, उसके जनरेशन के बारे में पता नहीं था। तो ये डिपेंड करता है, इसका स्पीड दो चीज़ पर डिपेंड करता है। एक तो जो जिस भी सिस्टम से आप ट्रांसफ़र करने वाले हो, आपका लैपटॉप है या आप किसी और डिवाइस के साथ कनेक्ट कर रहे हो उसको, तो उस डिवाइस का जो इंटरनल स्पीड होना चाहिए इससे ज़्यादा होना चाहिए। और दूसरा कि जो आप पोर्ट इस्तेमाल कर रहे हो 3.2 जेन 2 पोर्ट इस्तेमाल कर रहे हो, तभी इसका जो स्पीड है वो 700, 800, 900, 1000 एमबीपीएस के स्पीड तक पहुंच पाएगा। दोस्तों बता दूं कि केबल का भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। मैंने इसको दूसरे केबल से मैंने फाइल ट्रांसफ़र करने की कोशिश करी। ये है वन प्लस का केबल जो कि मुझे बुलेट वायरलेस जेड के साथ मिला था, तो मैंने इसके थ्रू फाइल ट्रांसफ़र करने की कोशिश करी। इसमें सी पोर्ट दे रखा है तो मैंने इसको अटैच किया, उसके बाद से फिर मैंने अपने Macbook प्रो के साथ कनेक्ट किया, तो मुझे जो स्पीड मिला वो एम बी पी एस के आसपास मिला। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो मैं Macbook के साथ इसके जो वायर के साथ कनेक्ट किया तो उस समय मुझे 680 रीड स्पीड मिल रहा था और यहाँ पे जब मैं इसको कनेक्ट किया तो एम बी पी एस के आसपास स्पीड मिला था। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर दूसरे आप केबल इस्तेमाल करोगे तो आपको इतना ज़्यादा स्पीड नहीं मिलने वाला है। एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि इसका जो साइज़ है one T B, one T B actually में वन टी बी है भी और नहीं भी है। है इसलिए सेंस कि अगर आप इसको एप्पल के डिवाइस के साथ कनेक्ट करोगे तो उसका जो साइज़ है एक्चुअल साइज़ है वन टी बी दिखाएगा। अगर आप विंडोज़ लैपटॉप या कंप्यूटर के साथ इसको अटैच करोगे तो इसका जो साइज़ है नौ सौ इकतीस एम बी दिखाता है। तो ऐसा होता क्यों है, मतलब कि आप बोलोगे कि आपके साथ धोखा हुआ है, तो दोस्तों ऐसा नहीं है, क्योंकि हमारे जो इसके साइज़ कैलकुलेट करने का तरीका है या मतलब कि जो सिस्टम्स होते हैं अलग-अलग तरीके से इसके साइज़ को कैलकुलेट करते हैं। तो जो विंडोज़ कैलकुलेट करता है इसके साइज़ को, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो स्मॉलेस्ट यूनिट होता है के बी होता है, तो उसमें के बी का जो वैल्यू होता है विंडोज़ कैलकुलेट करता है one K B equal to ten twenty four, मतलब दस सौ चौबीस बाइट्स कैलकुलेट करता है। और जो मैक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो वन के बी में एक हज़ार बाइट्स ही कैलकुलेट करता है। तो ये जो बाइट्स के डिफरेंस है उसके वजह से आप विंडोज़ के सिस्टम में देखोगे तो ये नौ सौ इकतीस जी बी दिखाएगा और एप्पल में आप चेक करोगे तो ये वन टी बी दिखाता है। इसमें 256 बिट इंक्रिप्शन का यूज किया गया है, जिसके वजह से ये जो पासवर्ड प्रोटेक्ट होता है तो इसके पासवर्ड को ब्रेक करना नामुमकिन होगा। लेकिन प्रॉब्लम भी हो सकता है, अगर मान लो कि आपने पासवर्ड सेट कर लिया अपने विंडोज़ के सिस्टम में, तो जब आप मैक में उसको ओपन करोगे तो ये ओपन नहीं होगा। मतलब कि मैक के केस में क्या होता है कि सिर्फ आप इसके फाइल को रीड कर सकते हो, राइट नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपने विंडोज़ के सिस्टम में डाला है, पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, तो उस केस में क्या होगा कि आप इसको रीड भी नहीं कर सकते, राइट भी नहीं कर सकते। नीचे आपको एक रेड लाइन दिख रहा होता है, जब तक आप इसको पासवर्ड से ओपन नहीं करोगे तब तक वो रेड लाइन नहीं जाता है, वो दिखाएगा कि आपका डिस्क फुल हो चुका है। तो और एक चीज़ प्रॉब्लम है कि जैसे मान लो कि आपने इसको पासवर्ड प्रोटेक्ट कर दिया, तो जितने भी सिस्टम में डालोगे उन सारे सिस्टम्स में इसके एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। मैक के लिए अलग एप्लीकेशन है, विंडोज़ के लिए अलग एप्लीकेशन है, एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए अलग एप्लीकेशन है, और आईओएस के लिए भी एप्लीकेशन नहीं है। तो हो सकता है कि आप आईओएस डिवाइस में डालो तो प्रॉब्लम हो जाए। तो इनफैक्ट मैं बोलूँगा कि अगर आपको ज़रूरी है तभी इसको पासवर्ड प्रोटेक्ट करें, अगर ज़्यादा ज़रूरत ना हो तो पासवर्ड प्रोटेक्ट ना करें, इसको बचा के रखना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। लेकिन बताना चाहता हूँ कि अगर ऐसे सेंसिटिव इंफॉर्मेशन डालना चाहते हो, कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन इसके साथ सेव करा के रखना चाहते हो, तो इसके ऊपर का एक वेरिएंट है, सारे चीज़ सेम है, राइट स्पीड राइट स्पीड सारे चीज़ है, लेकिन उसमें एक चीज़ एक्स्ट्रा मिल जाता है कि उसमें टच आईडी दिया हुआ है, आप अपने फिंगरप्रिंट के थ्रू उसको आप सेव करा सकते हो। और एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आपने गलती से इसका पासवर्ड मतलब कि खो दिया, आपसे आप भूल गए, तो उस केस में क्या होगा कि सैमसंग को मैसेज करना पड़ता है। सैमसंग मैसेज करेगा, सैमसंग आपको एक रीसेंट लिंक भेजेगा। रीसेट मतलब कि एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है, वो रीसेट लिंक भेजता है, उसके बाद से जब वो भेजता है तो आपके जो पुराने डेटा होंगे वो वो पूरे के पूरे तरीके से डिलीट हो जाएंगे, आप अपने डेटा को रिकवर नहीं कर पाओगे। अब मैं बात करना चाहता हूँ कि इसको मैंने परचेज क्यों किया है। सब मतलब मेन परचेज करने का वजह है कि मेरा Macbook प्रो, मैंने जो Macbook प्रो परचेज किया है वो base variant two fifty six G B वाला है। तो उसमें क्या होता है कि टाइम टू टाइम उसका डेटा फुल होते जाता है, और ख़ासकर तब जब उसकी ज़रूरत पड़ी, एक्सटर्नल SSD की ज़रूरत पड़ी, जब मैं फाइनल कट प्रो पे एडिटिंग करना स्टार्ट करा, तो फाइनल कट प्रो क्या करता है कि वो बैकग्राउंड में कैचे फाइल्स को रिकॉर्ड कर रहा होता है, जिसके वजह से जो टाइमलाइन होता है उसमें स्मूथ रेंडरिंग होता रहे, उसके वजह से ही आ, मतलब कि जो बैकग्राउंड में है सारे फाइल्स रिकॉर्ड होते रहते हैं। तो आप अगर दस जी बी का भी फाइल को आप मतलब वीडियो एडिट कर रहे होगे तो बैकग्राउंड में रेंडर होते होते हो सकता है कि हंड्रेड जी बी भी हो जाए। तो टू फिफ्टी सिक्स जी बी में मेरे अपने खुद के डेटा भी हैं, लेकिन जब से मैंने इस पर एडिट करना स्टार्ट करा है कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। डायरेक्टली मैं जो लाइब्रेरी फाइल्स है इसमें जनरेट करता हूँ, सारे जो वीडियो एडिटिंग का प्रोसेस है इस पर होता है। मैं अपने सिस्टम में जो मेरा Macbook प्रो है उसमें कुछ भी चीज़ को सेव नहीं कराया हूँ, सारे के चीज़ इसमें सेव होते हैं और स्मूथ रेंडरिंग होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। डिवाइस कंपेटेबिलिटी के बारे में बात करें तो विंडोज़ सेवन और उसके बाद के जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें अच्छे से काम करेगा, और मैक ओ एस टेन पॉइंट टेन के बाद से जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सब में काम करेगा, और एंड्रॉयड 5.1 लॉलीपॉप से लेकर आगे तक के जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम है सब में काम करेगा। अगर आपके पास कोई डिवाइस है जिसमें सी पोर्ट है, मतलब कि इसका भी इनपुट है और आपके डिवाइस का जो इनपुट है वो सी पोर्ट है, तो ये काम करता है। लेकिन अगर आप दूसरे डिवाइस जैसे आप आईफोन के साथ कनेक्ट करते हो या आईपैड है जिसमें लाइटनिंग कनेक्टर्स लगे होते हैं, तो उसके साथ आप कनेक्ट करने की कोशिश करोगे तो वो कनेक्ट नहीं होगा। वजह यह है कि इसको चलने के लिए पावर चाहिए और पावर अगर आप सी के थ्रू कनेक्ट करते हो तो जो डिवाइस होता है उससे ये पावर ले लेता है, लेकिन अदर कनेक्टर्स के साथ ऐसा नहीं है, वो इसको पावर नहीं दे पाते। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप लाइटनिंग वाले जो एप्पल के डिवाइसेस के साथ कनेक्ट करना चाहते हो, आईफोन के साथ करना चाहते हो, आईपैड के साथ करना चाहते हो, आईपैड जो आईपैड प्रो है उसमें जो सी पोर्ट है उसके साथ तो कनेक्ट हो जाएगा, लेकिन अगर लाइटनिंग के साथ कनेक्ट करोगे तो आपको उसके लिए एक अलग से अडॉप्टर परचेज करना पड़ेगा जिसका नाम है lightning to USB three camera adapter. जब आप उसको परचेज करोगे तो जो उसका यूएसबी पोर्ट है उसमें आप यूएसबी पोर्ट से इसको कनेक्ट कर लेना और उसके बाद से फिर जो लाइटनिंग पोर्ट है उसमें आपको पावर देना पड़ेगा। जब लाइटनिंग पोर्ट में अगर पावर दोगे तो फिर इसको पावर मिलता है, उसके बाद से फिर आप कनेक्ट कर पाओगे। आप पावर बैंक के थ्रू भी पावर दे सकते हो, अदर भी सोर्सेज इस्तेमाल कर सकते हो इसको पावर देने का। अब बात करता हूँ कि इसमें डायरेक्ट एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हो। हो सकता है कि आप कुछ ऐसे एप्लीकेशन डाउनलोड करना चाहते हो, सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कराना चाहते हो जिसको आप बहुत कम यूज करना चाहते हो, आप नहीं चाहते हो कि अननेसेसरी का जो आपके सिस्टम का इंटरनल ड्राइव है वो फुल हो, तो उस केस में इसमें डायरेक्ट आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हो और जब ज़रूरत पड़ेगा तो आप इसको ओपन कर सकते हो। जैसे गेमिंग के जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं, आप मल्टीपल गेमिंग इस पर इंस्टॉल कर सकते हो और जब आपको ज़रूरत पड़ेगा आप उस पर खेल सकते हो। एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि आप इसमें डायरेक्टली फोर के रिकॉर्डिंग कर सकते हो। आप अपने कैमरे के आउटपुट को इससे कनेक्ट कर दोगे तो वो डायरेक्टली रिकॉर्ड कर लेगा। लेकिन इसमें भी कैच है, तो ये डिपेंड करता है कि आप जो आउटपुट देने वाले हो, हो सकता है कि आप सिक्स के में रिकॉर्डिंग करने वाले हो, प्रो रेज में रिकॉर्डिंग करने वाले हो, सिक्सटीन बिट का आपका फुटेज आपका रिकॉर्ड हो रहा हो, तो उस केस में इस पे रिकॉर्ड करोगे तो हो सकता है रिकॉर्ड ना हो। जो आपके सिस्टम से आउटपुट आ रहा होता है, हो सकता है कि एक हज़ार एम बी पी एस की स्पीड उसको चाहिए होती है और ये एक्चुअल में सात सौ आठ सौ एम बी पी एस ही दे पाएगा, और डिपेंड अपॉन कि एक्चुअल में उस समय ये उतने स्पीड ले पा रहा है नहीं ले पा रहा है। अगर उतना स्पीड से कम आप इस पर आउटपुट देते हो तो ये रिकॉर्ड करेगा, लेकिन उसके जो सिक्सटीन बिट का जो फुटेज होता है प्रो रेज में होता है, सिक्स के या सेवन के एट के का जो फुटेज होता है वो उसमें ज़्यादा उसको स्पीड चाहिए होता है। जैसे मैं आपको बता दूं कि मैं जो भी रिकॉर्ड कर रहा हूं वो सोनी अल्फ़ा सिक्सटी फोर हंड्रेड से फोर के में रिकॉर्ड कर रहा हूं और इसका जो स्पीड चाहिए होता है फोर के में रिकॉर्ड करने के लिए 25 फ्रेम पर सेकेंड पे, वो हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड चाहिए होता है। अगर मेरा S D card slow write कर रहा होता है तो फोर के का मैं जो फुटेज है उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाता। तो उस केस में क्या होता है कि जो आपका कैमरा आउटपुट दे रहा है उसके स्पीड से इसका स्पीड ज़्यादा होना चाहिए। अगर हो सकता है कि आप फोर के रिकॉर्ड नहीं कर पा रहे हो, सिक्स के एट के रिकॉर्ड नहीं कर पा रहे हो, तो आप रेजोल्यूशन को कम कर दो, जो बिट फुटेज होता है उसको कम कर दोगे तो रिकॉर्ड होगा। दोस्तों मैंने रिसर्च के दौरान देखा कि इस पर बहुत सारे लोग हैं जो 4K का वीडियो रेड कैमरे के फुटेज को इस पर रिकॉर्ड करें। अब बात करता हूँ इंक्लोजर्स के बारे में। तो दोस्तों इंक्लोजर्स ऐसा है कि आप ऐसा समझ लो कि एक कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देता है। NVMe जो M.2 होता है उसको आप एक्सटर्नल SSD के तौर पे यूज कर सकते हो। उसके लिए इंक्लोजर्स आते हैं, उस इंक्लोजर्स में आपको जो NVMe M.2 उसको फिट करना पड़ता है और फिर आप कनेक्ट कर सकते हो। लेकिन मैं बता दूं दोस्तों कि मार्केट में अच्छे इंक्लोजर्स अवेलेबल नहीं है और इसके वजह से क्या होता है कि जो आपका SSD होता है काफ़ी हीटअप होता है और उसके वजह से थ्रोटलिंग के पोजीशन पे पहुंचते ही जो SSD होता है अपने आप को इजेक्ट कर लेता है। तो मार्केट में अच्छे इंक्लोजर्स अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि एक, एक अच्छा ऑप्शन है ASUS ROG STRIX Arion एक enclosure है जो कि काफ़ी अच्छा है। मैंने बहुत सारे लोगों को यूज करते देखा है और उसका Review भी देखा है। लेकिन उसके अलावा और भी जो इंक्लोजर्स हैं मैंने किसी का Review उतना अच्छा नहीं देखा और सब में हीटिंग का इशू है। इसमें जो ASUS ROG STRIX है उसमें अच्छे थर्मल पैड्स का इस्तेमाल करा गया, जिसके वजह से NVMe M.2 SSD है वो ज़्यादा हीटिंग नहीं होता। अगर आपका कुछ ऐसा काम है जिसमें इस वन थाउजेंड MBPS की स्पीड से भी ज़्यादा चाहिए, मैं बता दूं कि वो तीन हज़ार चार हज़ार एम बी पी एस का स्पीड देते हैं, मतलब कि वो मेंशन स्पीड है, लेकिन अगर थ्योरेटिकल स्पीड होगा, जो एक्चुअल स्पीड होगा, हो सकता है कि पैंतीस सौ एम बी पी एस वाला पच्चीस सौ एम बी पी एस दे, तो पच्चीस सौ एम बी पी एस भी काफ़ी ज़्यादा होता है। तो अगर उस केस में उतने स्पीड की आपको रिक्वायरमेंट है तो आप enclosure based S S D customise कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर उसके बाद भी अभी तक आपका डाउट क्लियर नहीं हुआ है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके कमेंट का जरूर रिप्लाई करूंगा। और ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब भी करें। Thanks for watching this and have a nice day.